News Today Network के उत्तराखंड बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। इस खास बुलेटिन में हम आपको खबरों के साथ साथ हर रोज उत्तराखंड की एक जानी मानी हस्ती के बारे में जानकारी देंगे। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। सूर्यधार में बनी झील का सीएम त्रिवेन्द्र सिंह रावत ने किया लोकार्पण। दर्जनों गांवों को पहुंचेगा सिंचाई और पेयजल का लाभ। बुलेटिन में आगे दिखाएंगे हरिद्वार में गंगाजल क्यों है पीने के लिए हानिकारक। प्रदूषण रिपोर्ट में हुआ बड़ा खुलासा। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए उत्तराखंड सरकार ने बदले कई नियम। रोडवेज ने जारी की नई गाइडलाइन। उत्तराखंड में सामने आया 16 लाख का छात्रवृत्ति घोटाला, आरोपियों के हरियाणा से जुड़े मिले तार। अब समाचार विस्तार से। राजधानी देहरादून के सूर्यधार में बनी झील का मुख्यमंत्री त्रिवेन्द्र सिंह रावत ने लोकार्पण कर दिया है। इस झील से क्षेत्र के लगभग 18 गांवों को सिंचाई और 19 गांवों को पेयजल मिलेगा, जो कि पूरी तरह से ग्रेविटी आधारित होगी। बता दें कि इस क्षेत्र में लंबे समय से पेयजल और खेतों की सिंचाई के लिए पानी की उपलब्धता न होने की समस्या रही है। क्षेत्रवासियों की इसी परेशानी को समझते हुए मुख्यमंत्री ने वर्ष 2017 में सत्ता संभालने के साथ ही सूर्यधार में झील बनाने का ऐलान किया था। वहीं इस झील के निर्माण से यह क्षेत्र टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर भी उभरेगा।
और इस प्रोजेक्ट के आज ये जब समर्पित हुआ है तो आने वाले समय में एक बहुत बेहतर डेस्टिनेशन बनेगा। मेरी इच्छा है कि यहाँ पर वर्ष में एक तीन चार दिन का प्रोग्राम यहाँ पर हो और हम कोशिश करेंगे कि इस बार मकर संक्रांति या बसंत पंचमी पर यहाँ पर हम उसकी शुरुआत करें। बहुत सुंदर जगह है और इसको हम धीरे धीरे एक वाटर स्पोर्ट्स के के रूप में, डेस्टिनेशन के रूप में हम इसको डेवलप करेंगे।
खबर गंगा जल की प्रदूषण रिपोर्ट की। कूड़ा कचरा और गंदगी के चलते लाख प्रयासों के बावजूद हरिद्वार में गंगा जल पीने योग्य नहीं है। प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड पीसीबी की जांच रिपोर्ट के अनुसार हाल ही में हर की पैड़ी समेत चार जगहों के पानी के सैंपल में वाटर क्वालिटी का मानक बी श्रेणी का पाया गया है। पानी में टोटल कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया की मात्रा स्टैंडर्ड मानक से अधिक मिली है। पीसीबी के अनुसार बी श्रेणी का पानी बिना फिल्टर पीने योग्य नहीं होता है। हालांकि नहाने के लिए यह पूरी तरह सुरक्षित है। भीमगोड़ा बैराज में 14 नवंबर की रात गंगा में पानी छोड़ा गया था। इससे पहले गंगा बंदी के दौरान घाटों की सफाई की गई थी। पानी छोड़ने के बाद प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने हरकी पैड़ी, बिशनपुर कुंडी, बालाकुमारी मंदिर, जगजीतपुर और रुड़की में गंगा नहर से पानी के सैंपल लिए थे। हरकी पैड़ी से लिए गए सैंपल में बैक्टीरिया का स्तर 70 एमपीएन दर्ज हुआ है, जबकि रुड़की गंग नहर में इसकी मात्रा 120 एमपीएन है।
दोस्तों, News Today Network आपको हमेशा अपडेट करता रहता है, इसीलिए आप वीडियो को देखने के साथ एक लाइक ज़रूर कर दें, जिससे हम आपको आपकी तरक्की से जुड़ी हर एक जानकारी आप तक पहुंचाते रहें।
उत्तराखंडी शख्सियत में आज हम आपको बताने जा रहे हैं पद्मश्री अवधेश कौशल के बारे में। अवधेश कौशल एक शैक्षणिक और एक कार्यकर्ता हैं, जिन्हें भारत सरकार द्वारा कई नीति समीक्षा कार्यों पर नियुक्त किया गया है। उनका जन्म उत्तर प्रदेश के मेरठ में हुआ। कौशल ने कई वर्षों तक उत्तराखंड के मसूरी में सिविल सेवकों की प्रसिद्ध अकादमी में सार्वजनिक प्रशासन पढ़ाया।
हाल ही में उन्हें ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना नरेगा की निगरानी के लिए केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा नियुक्त किया गया था। वर्ष 2005 में फ्रेंड्स ऑफ ट्राइबल सोसाइटी द्वारा चलाए गए एकल विद्यालय के कामकाज की समीक्षा के लिए कौशल को नियुक्त किया गया था और आदिवासी क्षेत्रों में नफरत फैलाने वाले एकल विद्यालय पर उनकी रिपोर्ट का पालन करते हुए एमएचआरडी ने ऐसे स्कूलों के वित्त पोषण को वापस ले लिया। उनके कार्यों को देखते हुए भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी नवाजा है। उनका एक आरलेक नाम का एनजीओ भी है। अवधेश कौशल को द वीक पत्रिका द्वारा वर्ष 2003 के लिए मैन ऑफ द ईयर भी नामित किया जा चुका है। खबर उत्तराखंड में जारी परिवहन विभाग की नई गाइडलाइन। उत्तराखंड में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मामलों को देखते हुए प्रदेश सरकार सख्त कदम उठाने की तैयारी में है। कोरोना जांच बढ़ाने के साथ ही अब शादी समारोह में अधिकतम 100 व्यक्ति ही भाग ले सकेंगे। वेडिंग पॉइंट या हॉल में होने वाली सभाओं समारोह पर भी यही नियम लागू होगा। पहले ये संख्या 200 थी। इसके साथ ही बाहर से उत्तराखंड आने वाले देहरादून स्मार्ट सिटी पोर्टल में पंजीकरण फिर से अनिवार्य किया जा रहा है। बता दें, केंद्र सरकार की 25 नवंबर को जारी एडवाइजरी में सभी राज्यों को कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए अपने स्तर से सख्त प्रावधान लागू करने की छूट दी गई थी। ऐसे में उत्तराखंड समेत सभी राज्यों में कोविड रोकथाम के लिए कड़े कदम उठाए जा रहे हैं। वहीं बात उत्तराखंड रोडवेज की करें तो दिल्ली से आने वाले यात्रियों के लिए परिवहन विभाग ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है, जिसके तहत अब दिल्ली से उत्तराखंड आने वाली सवारी को रास्ते में नहीं उतारा जाएगा, बल्कि बस सीधा रोडवेज स्टेशन पर ही सवारियों को उतारेगी, जहां स्वास्थ्य विभाग की टीम कभी भी यात्रियों के सैंपलिंग के लिए पहुंच सकती। खबर 16 लाख के छात्रवृत्ति घोटाले की। Shanti college of education Haryana में हुए छात्रवृत्ति घोटाले में उत्तराखंड के काशीपुर निवासी नवीन कुमार के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया गया है। एसआईटी की तहरीर पर दर्ज रिपोर्ट में शांति कॉलेज समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों तथा उत्तराखंड के काशीपुर निवासी नवीन को आरोपी बनाया गया है। आरोपियों पर छात्रवृत्ति की 16 लाख की रकम हड़पने का आरोप है। पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी है।
दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसको यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलो करें। नमस्कार।